देखिए क्वेश्चन दिया हुआ है, क्या क्वेश्चन दिया हुआ है कि let A be the distance between the lines this one and B be the distance between the line this one, then relation between A and B, मतलब एक बी का रिलेशन बताना है। अगर आप ध्यान दें तो ये दो लाइनें हैं। पहली लाइन है, मैं इसको ऐसा लिख रहा हूं, two x minus y plus two equal to zero, दूसरी लाइन है two x minus y minus two equal to zero. इन दो लाइनों के बीच के डिस्टेंस को ए बोला जा रहा है। ऐसे ही अगली दी हुई है, देखिए क्या दी हुई है, ध्यान दें तो four x minus three y minus five equal to zero और अगली लाइन है six y minus eight x equal to one. तो हम सबको सेम बना लें तो बहुत अच्छा होता है क्योंकि पैरेलल लाइन है। तो आप इसको लिख सकते थे eight x minus six y plus one equal to zero और इसको लिख सकते थे टू का मल्टीप्लाई करके eight x minus six y minus ten equal to zero. इन दो पैरेलल लाइन के बीच का डिस्टेंस बी से डिनोट किया जा रहा है और आपको ए और बी का रिलेशन बताना है। अब कोई भी क्वेश्चन जब भी करना हो तो पहले पीसफुल माइंड से रीड करिए, कंसेप्ट समझिए और फिर करिए कि कोऑर्डिनेट का क्वेश्चन है पर टफ नहीं है। दो पैरेलल लाइन के बीच का डिस्टेंस क्या होता है। अगर कांस्टेंट टर्म अलग अलग है और एक्स वाई के कोफिशिएंट सेम है तो दो पैरेलल लाइन के बीच का distance simple difference of constant term upon coefficient of x square x and y का स्क्वायर, राइट। यदि दो पैरेलल लाइन का डिस्टेंस निकालना तो डिफरेंस ऑफ कांस्टेंट टर्म और जो एक्स और वाई के कोफिशिएंट है उनके स्क्वायर्स का सम, ये distance between two parallel line का फॉर्मूला है। इसलिए मैंने यहां पर तो सेम बना दिया, यहां पर क्योंकि फोर था तो टू का मल्टीप्लाई करके लिख दिया। अब आप क्या करेंगे, देखिए आप बहुत ही इजीली ए बता पाएंगे। अगर मैं आपसे पूछूं कि यहां पर ए क्या है तो आप बोलते हैं इन दोनों का डिफरेंस वो हो गया फोर रूट फाइव। अगर मैं पूछूं बी क्या है तो आप बोलते हैं one plus ten eleven upon sixty four plus ten यानी टेन, राइट। ध्यान रखिएगा, ऐसा लिखेंगे आप two minus minus plus two upon root two का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर। एंड सिमिलरली यहां लिखते हैं आप ऐसे बी को one minus minus plus ten upon root eight का स्क्वायर प्लस सिक्स का स्क्वायर, यानी आपको ए मिल गया फोर बाय रूट फाइव और बी मिल गया इलेवन बाय टेन। सबसे पहले ए और बी को अगर ध्यान दें तो रूट फाइव किस में आ रहा है, देखिए ना तो रूट फाइव इसमें है, ना रूट फाइव इसमें है, ना रूट फाइव इसमें है। आप बिल्कुल आराम से इसका आंसर ए लगा सकते थे। बाकी आप, आप रख के देख लीजिए बाद में जब प्रैक्टिस करें। Forty into eleven by ten, eleven into root five, four by root five. ये देखिए ये कैंसिल फोर्टी फोर, ये कैंसिल फोर, फोर्टी फोर, यानी ये आंसर करेक्ट है। पर बिना आप चेक कर, मतलब आपको चारों आंसर पे भी क्रॉस चेक नहीं करना था, सीधा रूट फाइव जहां था वो आंसर करेक्ट हो जाता।